बाई शुरेंट्स आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे नुकलीयस याने केंदर के बारे में, ठीक है? देखें फ्रेंड्स हम लोग इस लेक्चर में आपके से शिल बालुजी के सबसे इंपॉर्टेंट टापिक किसके बारे में पढ़े जा रहे हैं, नुकलीयस के बा राबर्ट ब्राउन ने किसने की है राबर्ट ब्राउन नामा साइंटिस्ट ने किसमी किया था 1831 नामा किसमी में क्या किया गया था इसको डिस्कोरी किया गया था नुकलियस को ठीक है अब देखिए यहां पर पहली बात इसको हम लोग करते हैं मैनेजर आपसिल क्या करते हैं है manager of cell manager of cell क्या होता ruim सी जिसे कोई आफी को vedere है okay one go kuv करता है top-page total करता है ठीक है पूरे कारें के निग्रायों रखता है कि कहां प्राइक क्या हो रहरा है उसी प्रेकास जिनिकल्ण होता रहर 25 में रुण तो पूरे सेल के मेकेशन को को इस लीए wa best करते हैं आप सेल करते हैं अगला point देखी आपढ़ जेनटरिक inuite 안 Kanpur मतब न्युक्लियास जो है ना वा सेल में सेल के अंदर जो neigent है वह our kuya अपने अंदर68 पार्मेसर क्या घ्लितिक इन फार्मेशन किसके फार्म चे लेकिन यह किसी भी आगनिजम के करेक्टर में के इंटरफेरेंस में ज्यादा रोल प्ले करते नहीं इसलिए उसको अगला पॉइंट है नुकलियस प्रेजेंट इन सेंटर इनिमल से जानी जब बात हम किसी इनिमल सेल की करते हैं तो नुकलियस कहां प्रेजेंट होता है सेल के सेंटर में प्रेजेंट होता है लेकिन जब हम बात करते हैं किसी प्लांट सेल की तो प्लांट सेल में जो नुकलियस होता है वह किसी किनारे की तरफ होता है ऐसा क्यों होता है इसका बहुत सिंपा सेंसर के इनिमल सेल में जो नुकलियस होता है वह सिंटर में क्यों कि यहां पर जो वेक्यूल पायाता है ना क्या पायता है वेक्यूल इने रिख्तिकान कहते हैं जो व्यक्शन प्यक्रति करता है यहां छोटे चोटे होते हैं इनिम्र सेल में ठीक है जिसे से से होता है कि न्युक्री अश्टर में बना रहाता है ब्रट इन केस ऑप्लांड इसले वेख्री इन फेरी इन फेरी इन फेरी इन प्लांट सेल डियू टू वेकिव ठीक है और यहां पर क्या है नुकलियस प्रजेट्ट है कहां सेंटर में बैद्र इंवल से, clear होगे आपको, आप देखें, हम लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में और क्या structure of nucleus, nucleus का structure क्या है, तो देखें nucleus के structure जब लोग पढ़ते हैं, तो nucleus की structure को चार भागों बाटा जाता है, पहला जो structure होता हुँ, होता है मेंब्रेन क्या होता है मेंब्रेन तो मेंब्रेन जो नुक्लियस है दो मेंब्रेन गिरा होता है दो मेंब्रेन से यहां पर है आउटर मेंब्रेन और इनर मेंब्रेन आउटर और इनर मेंब्रेन यहां पर क्या है पेजेंट है ठीक है तो मेंब्रेन जो नुक्लियस है द nesse circuit गेंध के समानों दा उसके बीच 2-2-2 में क्या हुपाइइ, इसह हम लोग करते है, स oxidator अब सीowa मिंवजवा, इसे कई इस लगा हुआ क्य आर रोता है, आपने देखा था इसके पर रच, इयां आ हिडियो तो अब सन्वेशे, अब समय इस बने में और बने में पर और ने काघते हैं कि िले कर दो सिर्न देए पर इस में प्रम्र अगों पाधा है इसके साथ कर लगा ऊब़ाइ्ज्ट अभी पदार्थ से नुकुलियस में जाता है ये रहाज से जैसे ही कोई पदार्थ नुकलेस में जाएगा या फिर कोई पदात नुकलेस से कहा आता है सेल के साइट्योप्लाज में आता है तो किसके तुरू होकर आता है नुकलेपूर के द्वारा होकर आता है ठीक है तो यह आपको सुझाएगा नुकलेपूर क्या है क्रोमेटिन थेड क्या है तो यहां दखे है DNA और DNA के साथ होता है हिस्टोन पूटीन तो अगर DNA के साथ हिस्टोन पूटीन भी आ जाए तो ऐसे धागों क्या करते हैं क्रोमेटीन थेड़ करते हैं अगर DNA के साथ हिस्टोन पूटीन भी आ है इसे हम लोग करते हैं फैक्ट्री आफ राइबोसोम क्या करते हैं फैक्ट्री आफ राइबोसोम यह निए राइबोसोम कहां बनता है निकलियूलस में बनता है इसे हम लोग करते हैं फैक्ट्री आफ राइबोसोम तो यह था थोड़ी से इन फार्मेशन जानकारी किसके लि केस्ट वाली लेक्षर में study करेंगे तो इतनी जनकाय अपने पास रखिए इसके अगले वाले लेक्षर में हम लोग निकलेस के बारे में और डिटेल से पढ़ेंगे ठीक है तो वीडियों के ज़़ा सब्सक्राइब के लाइक के शेयर करिए और वीडियों आपको कैसा लगा क प्रफेर सुर में क करेंगे आपको कैसा अबरा बार बारे में तो सब्सक्राइब का अपको विडियों कर दो खबेंगे तो सब्सक्राइब कर दोस्थार में पहुत है आपको कि अपको तो